भूखे हाथियों के झुंड ने मकानों को तिनके की तरह क्षतिग्रस्त कर दिया। दहशत में रज्जगा कर रहे हैं ग्रामीण। नवादा जिले के रजौली प्रखंड में बीते दिनों जंगली हाथियों के झुंड ने प्रवेश किया था, जिसके बाद से लगातार वन विभाग की टीम इलाके के लोगों को अलर्ट रहने को कह रही थी। वन विभाग के अधिकारियों ने कहा कि लोग खेतों के आसपास टायर जला कर रखें, जिससे हाथी दूर भागेंगे। हालांकि ऐसा कुछ नहीं हुआ और शनिवार की पहली सुबह रजौली चितौली गांव में हाथियों का झुंड घुस गया। हाथियों का झुंड भूखा था और गुस्से में खाने की तलाश में उन्होंने कई घरों को तोड़-फोड़ कर दिया। नौ की संख्या में हाथी गांव में घुसे। हाथियों ने वन विभाग के हर दावों को फेल करते हुए घर, पानी टंकी, मशीन का बना हुआ घर क्षतिग्रस्त कर दिया। अब तक विभाग के द्वारा हाथियों पर काबू नहीं पाया जा रहा है, जिससे इलाके के लोगों में दहशत व्याप्त है। इससे पहले शुक्रवार को हाथियों के झुंड ने गांव से सटे जंगल में उत्पात मचाया था और किसानों का फसल काफी मात्रा में नुकसान कर दिया। विहित हो कि हाथियों के झुंड द्वारा तोड़फोड़ किए जाने के बाद से ग्रामीण खासा दहशत में हैं। उनको डर है कि कहीं हाथियों का झुंड उनको निशाना न बना दे। इस डर से आसपास के कई गांव के लोग हाथियों को बस में करने को मजबूर हैं। इसको लेकर अब तक वन विभाग की तरफ से अस्थायी समाधान नहीं निकाला जा सका है। किसान मुकेश कुमार और पिंटू यादव के धान का फसल काफी नुकसान हुआ है। दोनों किसानों के वाटर मशीन, ईंट से बने हुए कमरा पूरी तरह से तोड़ दिया है। बिलोर टोला के कृष्णा बिलोर एवं देवट बिलोर का ईंट निर्मित मकान को ध्वस्त कर दिया है। इन हाथियों के आतंक से ग्रामीण काफी दहशत में जी रहे हैं। लगातार खबरों को देखते रहने के लिए BABA RASHTRIYA NEWS चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब और लाइक करना न भूलें।